Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, अगर आपने अपने Bajaj Finance कार्ड को यूज़ करके ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन स्टोर से कोई भी सामान खरीदा है, जैसे कि एक नया mobile phone, laptop, TV, fridge, washing machine EMI में खरीदा है, तो फ्रेंड्स लोन के सक्सेसफुल कंप्लीट होने के बाद जब आपने पूरा लोन का जो ईएमआई है वो पेमेंट कर दिया है, तो आपको एक noc की ज़रूरत पड़ती है। noc का मतलब होता है नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट, जो कि आपको बैंक या फिर जहां से भी आपने लोन लिया है वो आपको देते हैं जब आपने पूरा लोन का जो अमाउंट है वो पेमेंट कर दिया होगा। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने Bajaj Finance Loan का noc ईजिली डाउनलोड कर सकते हैं। इसके लिए आपको Bajaj Finance के ऑफिस में भी जाने की ज़रूरत नहीं है, ना ही आपको कस्टमर केयर में कॉल करके noc के लिए रिक्वेस्ट करना होगा। मैं आपको एक बहुत ही सिंपल प्रोसेस बताऊंगा जिसकी मदद से आप अपने मोबाइल फ़ोन से ही या फिर अपने कंप्यूटर लैपटॉप से एक वेबसाइट ओपन करके noc certificate download कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बट आगे बढ़ने से पहले मेरा आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पे नए आए हैं तो इस तरह के वीडियो को देखते रहने के लिए कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल बटन को दबाना नहीं भूलिएगा, ताकि मेरे फ्यूचर वीडियोस के नोटिफिकेशन भी आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं अपने लैपटॉप के स्क्रीन को आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। आप चाहे तो इस प्रोसेस को अपने मोबाइल फ़ोन में भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं अपने लैपटॉप का स्क्रीन आपके साथ शेयर करूंगा और आपको बताऊंगा कि कैसे आप noc download कर सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले आपको अपने ब्राउज़र में इस वेबसाइट को ओपन कर लेना है, जो कि आपको मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे my account पे क्लिक करना है और नीचे साइन इन बटन पे क्लिक कर देना है। साइन इन बटन पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ लॉगिन करना है। तो आपको सबसे पहले अपना मोबाइल नंबर ऊपर वाले बॉक्स में टाइप करना है और नीचे वाले बॉक्स में आपको अपना डेट ऑफ बर्थ टाइप कर देना है। ये दोनों डिटेल्स टाइप करने के बाद दोस्तों आपको नीचे गेट ओटीपी बटन पे क्लिक करना है और इसके बाद दोस्तों आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी कोड आएगा जिसे कि आपको यहाँ नीचे टाइप कर देना है। और उसके बाद दोस्तों आपको नीचे सबमिट बटन पे क्लिक करना है, जिसके साथ ही आपका अकाउंट यहाँ लॉगिन हो जाएगा। अब दोस्तों देखिए यहाँ पे आपके सामने कुछ इस तरह का पेज आ जाएगा जहाँ पे आपको माई रिलेशंस का एक सेक्शन दिख रहा होगा, जहाँ पे आपका ईएमआई कार्ड और आपके कुछ डिटेल्स नज़र आएंगे। तो आपको यहाँ व्यू ऑल बटन पे देखिए राइट साइड में यहाँ क्लिक कर देना है। व्यू ऑल बटन पे क्लिक करने के बाद माई रिलेशन का एक पूरा पेज ओपन हो जाएगा दोस्तों, जहां पे आपको लोन्स वाले टैब में आपने जो भी लोन्स अभी तक ले रखे हैं या फिर ऑनगोइंग या फिर क्लोज लोन्स है वो आपको यहाँ दिख जाएगा। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे एक लोन है जिसे कि हमें क्लिक करना है। तो इसे ओपन करने के लिए हमें यहाँ इस एरो बटन पे क्लिक करना होगा और ये लोन का सारा डिटेल यहाँ पे ओपन हो जाएगा इस पेज में।
अब दोस्तों देखिए, ये जो लोन है ये ऑलरेडी मैंने क्लोज़ कर दिया है और इसका NOC मुझे डाउनलोड करना है। तो NOC आप तभी डाउनलोड कर पाएंगे अगर आपने पूरा जो लोन का अमाउंट है वो क्लियर कर दिया है। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपको राइट साइड में एक ऑप्शन दिख रहा होगा क्विक एक्शन के नीचे, जो कि है व्यू स्टेटमेंट्स। तो व्यू स्टेटमेंट्स ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद फिर से एक पेज ओपन हो जाएगा जहां आपको एक नो ड्यू सर्टिफिकेट का ऑप्शन दिख रहा होगा। देखिए यहाँ पे नो ड्यू सर्टिफिकेट ऑप्शन के जस्ट राइट साइड में आपको देखिए कुछ इस तरह का डाउनलोड बटन मिलेगा, जिस पे आपको क्लिक करना है और आप पीडीएफ फॉर्म में, पीडीएफ फाइल में अपने NOC को यहाँ डाउनलोड कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ NOC download हो चुका है। दोस्तों इस फाइल को मैं ओपन करके आप लोगों को दिखा देता हूँ। तो देखिए यहाँ पे नो ड्यू सर्टिफिकेट हमारा डाउनलोड हो चुका है। तो इस तरह से आप भी अपने किसी भी क्लोज्ड लोन का NOC certificate या फिर नो ड्यू सर्टिफिकेट बहुत आसानी से bajaj finserv के वेबसाइट में जा कर के डाउनलोड कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे आपको पूरा प्रोसेस बता दिया है, तो आप अपने NOC certificate को आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि वीडियो आपके लिए यूज़फुल रहा होगा। Thank you very much friends for watching this video and please subscribe to our channel.